हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। और आज मैं आ गई हूँ एक अलग तरीके के व्लॉग के साथ। आज तक आपने मुझे सिर्फ किचन में काम करते हुए देखा होगा। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैं चूल्हे पे खाना बना रही थी, तो मैंने सोचा कि व्लॉग शूट कर लेती हूँ। ये वीडियो कल का है, मतलब मैं एडिट मंडे को कर रही हूँ और ये वीडियो संडे का है। तो पहले सारा सामान हम लेके आए ऊपर, मतलब सिलबट्टा वगैरह मैंने सिलबट्टा मैंने ऊपर ही रख लिया है। और मेरे हस्बैंड बोलने लगे कि आज चूल्हे पे खाना बनाते हैं, धूप में खाना बनाने में मज़ा भी आता है। धूप में तो चूल्हे पे काम हो जाता है, लेकिन सर्दियों में हो जाता है, गर्मियों में नहीं हो पाता है। तो मैंने सोचा कि ठीक है, ऊपर ही आज मज़े करते करते खाना बनाएंगे, यहीं पे खाएंगे, मज़े करेंगे। तो यहाँ पे मैंने मसाला भी फिर सिलबट्टे पे ही पीसा। वैसे मैं नॉर्मली तो पिसा हुआ मसाला ही यूज़ करती हूँ, लेकिन वो भी घर के मसाले पिसे होते हैं, सिलबट्टा हो तो उसकी बात अलग होती है। तो मैंने शादी से पहले घर पे काम किया है, चूल्हे पे और सिलबट्टे पे मसाले पीसे हैं, तो इसलिए मुझे आता है। अभी मुझे प्रैक्टिस नहीं है क्योंकि उसके बाद मैंने कभी चूल्हे पे काम किया ही नहीं, पहली बार यूज़ कर रही हूँ आज। फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ, अपने पुराने दिनों को याद कर रही हूँ। और ये सब करते करते मुझे मेरी मम्मी की बहुत याद आ रही थी कि मम्मी ऐसे ही घर पे काम करती है। और बहुत ज़्यादा मतलब बहुत मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया हम सबने। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी व्लॉग शेयर कर लेती हूँ। वीडियो मेरी बड़ी वाली बेटी ने बनाया है, इसलिए अच्छे से नहीं बनाया उसने। अगर मैं बनाती तो अच्छे से बनाती। पूरा मसाला सिलबट्टे पे पीस के डाला था, लहसुन प्याज वगैरह सारी चीज़ें। बहुत ही मतलब अच्छा लग रहा था, मैं क्या बताऊँ आप लोगों को। और वैसे भी मैंने इतने दिनों के बाद ट्राई किया था चूल्हे पे खाना बनाना। मेरे पास चूल्हा भी नहीं था, मेरे हस्बैंड बोल रहे थे चूल्हा बनाने के लिए, लेकिन आप लोगों को पता ही है मिट्टी का चूल्हा जब हम बनाते हैं तो वो बनते ही तो सूखता नहीं है, और ठंड में तो वैसे भी ज़्यादा टाइम लेता है। तो उसको अगर मैं बनाती तो उसको सूखने के लिए ही काफ़ी टाइम लग जाता, तीन चार दिन तो वो सूखने में ही ले जाता। लगभग अगले संडे को फिर मैं बना पाती ये सब चीज़ें जो मैं आज कर रही हूँ। तो फिर अचानक मेरे को आइडिया आया कि क्यों ना मैं ईंटों ईंटें रख के ही और एक टेम्परेरी चूल्हा रेडी कर लूँ और फिर मैं वीडियो बनाऊँ। और फ्रेंड्स लक, लकड़ी वगैरह जो जलाने के लिए लकड़ होते हैं ना बड़े बड़े, वो भी नहीं थे, तो इधर मैं मसाला वसाला पीस रही हूँ। दूसरी तरफ मेरे हस्बैंड लक्कड़ का इंतज़ाम कर रहे हैं आग जलाने के लिए। मतलब जो बड़ी बड़ी लक्कड़ हैं वो लेके आए और उनको ना उनको छैनी हथौड़े के साथ ना तोड़ तोड़ के उनको छोटा कर रहे हैं ताकि मैं खाना बना पाऊँ। तो ये देखिए मेरा मसाला पीस के एकदम तैयार हो गया है और इतना अच्छा खाना बना था ना फ्रेंड्स, बच्चों को भी इतना पसंद आया। और ऊपर से बना हो जब मिट्टी की हांडी में, तो क्या ही बोलूँ। मैंने बनाई थी आलू गाजर और मटर की सब्ज़ी, बहुत ही टेस्टी बनी थी, बहुत ज़्यादा मज़ा आया।
सच में मैं तारीफ़ करते नहीं थक रही और अभी भी मेरे मुँह में पानी आ रहा है और खुशबू तो इतनी अच्छी थी ना मसाले की, क्योंकि जब हम पिसा हुआ मसाला यूज़ करते हैं ना, इतनी अच्छी खुशबू नहीं आती है। जो मसाले हम हाथ के हाथ पीसते हैं, धनिया वगैरह हो गया, ये सब, इनकी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, एकदम नेचुरल जो इनका जो मतलब अपना फ्लेवर होता है ना, वो खुशबू में भी आता है। बहुत मज़ा आया। अब हम हर संडे यही करेंगे। <laughs> मतलब इतना एंजॉय किया हमने कि हमारा मन है कि जिस दिन भी छुट्टी होगी उस दिन हम चूल्हे पे खाना बनाएँगे। और मैं व्लॉग आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो मैंने आलू क्लीन कर लिए हैं, अभी मैं इनको कट कर लूँगी। और फ्रेंड्स, मुझे चॉपिंग बोर्ड पे ही काटने की आदत है, मेरे को आदत नहीं है सब्ज़ी हाथ में उठा के काटने की। और कितने सारे तो चक्कर लगा दिए बच्चों ने ऊपर, मतलब मेरे को सिर्फ एक बार जाना पड़ा जब मैं मिट्टी की हांडी लेके गई और मतलब ताकि भाई गिरा के तोड़ना दें बच्चे, इसीलिए वो मैं खुद ले गई थी, नहीं तो सारा टोटली सामान बच्चों ने ऑटो में अपने अपने आप से ही ऊपर चढ़ा दिया था। मतलब जैसे कि सब्जियां हो गई है ना, आटा हो गया, बर्तन हो गए, सिलबट्टा हो गया, और ईंटें भी बच्चों ने ही अरेंज कर दी थी। तो बच्चे भी एक्साइटेड थे बहुत ज़्यादा देखने के लिए कि कैसे चूल्हे पे खाना बनेगा, इसीलिए तो बहुत मज़ा आया। सच में मैं कहती थक नहीं रही, बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। अगली अगली बार भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ये सब चीज़ें। तो यहाँ पे मैं ग्रीन चिली कट करने वाली हूँ। मुझे इस, इसी तरीके से सब्जी काटने की आदत पड़ी हुई है, मैं ऐसे ही काटती हूँ। और आप लोगों ने कैसे संडे एंजॉय किया मुझे बताइएगा ज़रूर। मैंने कपड़े भी धोए थे, लेकिन कपड़े मैंने रात में धो लिए थे और सुखा मैंने सुबह दिए थे, अच्छी धूप निकली थी। लेकिन एक और चीज़ थी कि मतलब धूप के साथ साथ हवा बहुत तेज़ चलने लगी थी। जब हमने ये सब शुरू किया था ना खाना वाना बनाना, तो हवा तेज़ नहीं चल रही थी, लेकिन बाद में हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चलने लगी थी। थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई खाना बनाने में, लेकिन इतनी भी नहीं हुई कि मैं बना ना पाऊँ। अगर होती तो मैं ना बनाती, क्योंकि एक तरफ से फिर थोड़ा जहाँ से हवा आ रही थी वहाँ से थोड़ा सा हमने बंद कर दिया था हवा आने का रास्ता, इसलिए अच्छे से सारा काम हो गया। तो सब्ज़ी हमारी हो गई है तैयार छोंकने के लिए, और मैं सब्ज़ी छोंक दूंगी। अभी देखिए पहले चूल्हे में आग जला रहे हैं, ये मैंने ऐसे ही बना लिया था टेम्परेली चूल्हा, अच्छे से सेट की थी ताकि हिले ना इसके ऊपर जब मैं मिट्टी की हांडी रखूँगी तो। और ये देखिए कितनी अच्छी आग जल गई है। इसका मतलब ये है कि मैं कुछ भी अभी भूली नहीं हूँ, मुझे सब याद है कैसे आग जलानी है, कैसे चूल्हे पे खाना बनाना है। बारह साल पहले मैंने ये सब किया था और अब मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ। वाकई बहुत मज़ा आ रहा है। रोज़ करूँगी तो मैं पागल हो जाऊँगी, लेकिन कभी-कभी करते हैं तो मज़ा आता है। और इसमें कितनी टेस्टी सब्ज़ी बनी थी, बहुत ज़्यादा, सब बहुत तारीफ़ कर रहे थे मेरी।
तो ये जल गई है आग और मैंने हांडी चढ़ा दी है चूल्हे पे। और उधर मूली वगैरह भी रखी हुई है खाने के साथ कट करने के लिए, सैलेड। कितना मज़ा आ रहा है ना, आप लोगों को देख के भी मज़ा आ रहा होगा। तो इधर मेरे हस्बैंड कर रहे हैं मेरे लिए लकड़ तैयार, ताकि मैं चूल्हे पर रोटी बना सकूँ उनके लिए। और सबसे अच्छी बात तो ये थी कि मैं चूल्हे पर रोटियाँ बना रही थी और हाथ के हाथ इधर खा रहे थे बच्चे। हस्बैंड ने बाद में खाई थी बल्कि मेरे साथ, लेकिन अच्छा लगता है जब साथ में बैठ के खाना खाते हैं तो, है ना। और ज़रूरत की सारी चीज़ें ऊपर ले ही आए थे, फिर बस फिर खूब इंजॉय किया। ये देखिए मेरे बच्चे, आ, हवा ठंडी थी तो ठंड भी लग रही थी, इसलिए आग जलाने की वजह से बच्चे आसपास में बैठ गए थे। ये सुबह का टाइम है, साढ़े दस का टाइम है जब मैं ये काम कर रही हूँ। और बारह बजे तक बना के खा के हम नीचे चले गए थे सारा सामान समेट के। तो ये देखिए सब्जी छुक के एकदम रेडी हो गई है। मैंने प्रॉपर शुरू से नहीं दिखाया है, सब्जी छुक गई है तो तब मैं दिखाया, क्योंकि मेरे हाथ में फ़ोन होता है तो मैं आ, मतलब शूट कर लेती हूँ, लेकिन दूसरा जब कोई शूट करता है तो उसको बताना पड़ता है। हम अपने हिसाब से जो शूट कर सकते हैं वो दूसरा नहीं कर सकता। तो देखिए यहाँ पे रोटी बननी शुरू हो गई है। बहुत दिनों बाद मैं चूल्हे पर रोटी बना रही हूँ फ्रेंड्स, मैंने बहुत धीरे धीरे बनाई थी और आग ना इतनी फैल रही थी हवा की वजह से, बहुत ज़्यादा। ज़्यादा अच्छी तो नहीं बनाई मैंने क्योंकि बारह साल बाद बनाई है, लेकिन काफ़ी अच्छी, काफ़ी हद तक ओके ओके थी। तो ये देखिए रोटी बनके तैयार है चूल्हे की। आ जाइए आप सब भी इंजॉय करिए। और मैं भी आपको दिखाती हूँ सब्जी। सब्जी कैसी है हमारी देखने में। मेरे बच्चों ने पहली बार मिट्टी की हांडी की बनी हुई सब्जी खाई है। मैंने भी, मैं बताऊँ तो मैंने भी घर पे पता है वो होती है जो स्टील से नहीं सिल्वर से, सिल्वर का होता है ना भगोना, और उसको पतीली भी बोलते हैं, ऐसी हांडी टाइप होती है वो, उसको पतीली बोलते हैं हमारे यहाँ पे, उसमें सब्जी बनती है। तो हांडी में मैंने पहली बार ट्राई की थी और मैं पहले भगोना रखने वाली थी, लेकिन मैंने इसलिए नहीं रखा कि वो काला हो जाता बहुत बुरी तरह, इसलिए मैंने फिर सोचा कि मेरे पास मिट्टी की हांडी है तो मैं उसी को यूज़ कर लेती हूँ। और इसमें सच में बहुत ही अच्छी सब्जी बनी थी।
अब मैं आपको दिखाती हूँ मेरी सब्ज़ी। देखिए कितनी कलरफुल और कितनी टेस्टी थी ये, बहुत मज़ा आया। बात ये है कि मेरे बच जिसने ये बनाई है ना मेरी लड़की ने बड़े वाले, एक तो कैमरा इतना ज़्यादा हिला रही है और बिल्कुल करीब से दिखा दिया, बिल्कुल करीब से, थोड़ा दूर से दिखाती ना तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता, मतलब थोड़ा सा लेती कि कैसे काम हो रहा है, उसको नहीं पता। अगर मैं बनाती तो बहुत अच्छे से बनाती या कोई बड़ा बनाता तो भी। हम दोनों काम कर रहे थे, मैं और मेरे हस्बैंड, और मैंने उससे थोड़ा बहुत व्लॉग शूट करवा लिया था। तो जैसा भी है मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, इसलिए मैं वीडियो बना के आ गई। सब्जी देख के मुंह में पानी आ रहा था, रोटी बनाना ना बड़ा मुश्किल हो गया, फिर ऐसा मन कर रहा था जल्दी से खा लूँ इसको। बच्चे बहुत इंजॉय कर रहे थे, बहुत मज़ा आ रहा था सच में। फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने में जो मज़ा है वो कहीं और कहाँ। तो ये देखिए छत पे ही पानी वगैरह रखा हुआ है, यहाँ पे लक्कड़ तैयार कर रहे हैं बच्चे। अपने पापा को बार बार एक एक बाइट खिला के आ रहे थे <laughs> क्योंकि किसी से रुका नहीं जा रहा था, खाना इतना टेस्टी बना था, बहुत मज़ा आ रहा था। तो आप मुझे बताइएगा आपको कैसा लगता है चूल्हे पे कभी आपने बना के खाया है खाना। तो ये देखिए इधर हम खा रहे हैं खाना, और मैं यहाँ खाना खा के उठ चुकी हूँ। <laughs> तब मैंने फ़ोन उठा के वीडियो शूट किया है थोड़ा, कि अब मैं शूट कर लेती हूँ थोड़ा सा और। तो यहाँ पे मैं पूछ रही थी कि बताओ आपको कैसा लगा खाना, अच्छा या बेकार। तो अभी खा के बताएंगे। मैंने म्यूट कर दिया लेकिन क्योंकि और भी शोर हो रहा था, मैंने बताया ना बगल में, बगल वाले विला में काम चल रहा है, उसकी वजह से वहाँ पे जनरेटर चल रहा था। पहले मैं आवाज़ नहीं डालने वाली थी, लेकिन वो जनरेटर की आवाज़ इतनी तेज़ आ रही थी कि फिर मुझे वीडियो डालनी, वीडियो में आवाज़ डालनी ही पड़ी, नहीं तो मैं वीडियो में आवाज़ नहीं डालती अगर सब कुछ ठीक होता तो। देखिए <laughs> बताइए ऐसी तारीफ़ करते हैं गर्दन हिला हिला के, मैं कह रही हूँ कैसे कर रहे हो, ठीक से बोल लो, तब बोला। बहुत अच्छी लगी थी इनको भी। और वो लकड़ और भी एक्स्ट्रा हमने ला के डाल ली है ताकि अब जब मैं अगली बार काम करूँगी तो वो काम आ जाए। ये है जिसमें हमने बनाया खाना, काली हो गई है ईंटें। अभी मैं थोड़े दिनों में ना चूल्हा बना लूँगी मिट्टी का, तो छुट्टी वाले दिन या संडे जैसे भी पड़ता है उस हिसाब से फिर हम वहीं पे खाना बनाएंगे। और ये कपड़े हैं जो मैंने धोए थे, सूख गए तो मैंने एक दीवार पर कर दिए, जब हम नीचे जाएंगे तो उतार के ले जाएंगे। तो देखिए अब बाद में मैं कर दूंगी क्लीनिंग। बताइएगा ज़रूर कैसा लगा है आपको मेरा व्लॉग। हैप्पी रहिएगा, अपने घर वालों को हैप्पी रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। Bye friends.